अगर आपको लगता है कि हेलीकॉप्टर उड़ाना मुश्किल है, तो जरा सोचिए कि खराब मौसम में एक हेलीकॉप्टर को हवा में उठाना कितना जोखिम भरा हो सकता है। हेलीकॉप्टर उड़ाना एक अत्यंत चुनौतीपूर्ण कार्य है, जिसमें पायलट को हर समय सतर्क रहना पड़ता है। यह केवल एक मशीन को नियंत्रित करने का मामला नहीं है, बल्कि यह भी सुनिश्चित करना है कि सभी यात्री और चालक दल सुरक्षित रहें। जब मौसम खराब होता है तो यह चुनौती और भी बढ़ जाती है। पायलट को न केवल हेलीकॉप्टर को नियंत्रित करना होता है, बल्कि बदलते मौसम की स्थिति के अनुसार तुरंत निर्णय भी लेने होते हैं। यह एक ऐसा कार्य है जिसमें अत्यधिक कौशल और अनुभव की आवश्यकता होती है। खराब मौसम में उड़ान भरना एक पायलट के लिए सबसे कठिन कार्यों में से एक है। तेज हवाएं, भारी बारिश और घने बादल हेलीकॉप्टर की स्थिरता को प्रभावित कर सकते हैं। ऐसे में पायलट को हर पल सतर्क रहना पड़ता है और किसी भी आपात स्थिति के लिए तैयार रहना पड़ता है। भारतीय वायुसेना के पायलटों को विशेष रूप से इन कठिन परिस्थितियों में प्रशिक्षित किया जाता है ताकि वे किसी भी चुनौती का सामना कर सकें। लेकिन कभी-कभी परिस्थितियां इतनी प्रतिकूल हो जाती हैं कि सबसे अनुभवी पायलट भी मुश्किल में पड़ जाते हैं। भारतीय वायुसेना का एक MI-17 V5 helicopter Kedarnath से गौचर तक एक क्षतिग्रस्त Kestrel को एयरलिफ्ट कर रहा था। यह एक महत्वपूर्ण मिशन था जिसमें पायलट को न केवल हेलीकॉप्टर को नियंत्रित करना था, बल्कि क्षतिग्रस्त उपकरण को भी सुरक्षित रूप से ले जाना था। केदारनाथ एक पहाड़ी क्षेत्र है जहां मौसम अक्सर अप्रत्याशित होता है। इस क्षेत्र में उड़ान भरना हमेशा एक चुनौतीपूर्ण कार्य होता है और इस मिशन में यह चुनौती और भी बढ़ गई थी। तकनीकी खराबी के चलते Kestrel ने मई में इमरजेंसी लैंडिंग की थी। यह एक गंभीर स्थिति थी जिसमें पायलट को तुरंत निर्णय लेना पड़ा। हेलीकॉप्टर में तकनीकी खराबी आना एक आम बात है, लेकिन जब यह खराबी उड़ान के दौरान होती है तो यह एक गंभीर समस्या बन जाती है। पायलट को तुरंत यह निर्णय लेना होता है कि हेलीकॉप्टर को कहां और कैसे उतारा जाए ताकि सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। लिफ्ट के दौरान MI-17 को अस्थिरता और दोलन का सामना करना पड़ा, जिससे पायलट को तुरंत निर्णय लेने के लिए मजबूर होना पड़ा। यह एक अत्यंत तनावपूर्ण स्थिति थी जिसमें पायलट को हर पल सतर्क रहना पड़ा। हेलीकॉप्टर की अस्थिरता और दोलन के कारण पायलट को तुरंत यह निर्णय लेना पड़ा कि हेलीकॉप्टर को कैसे नियंत्रित किया जाए और सभी की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जाए।
यह एक ऐसा कार्य था जिसमें अत्यधिक कौशल और अनुभव की आवश्यकता थी। सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए Kestrel को मंदाकिनी नदी के पास एक निर्जन क्षेत्र के ऊपर हवा में ही छोड़ दिया गया। यह एक कठिन निर्णय था, लेकिन पायलट के पास कोई और विकल्प नहीं था। हेलीकॉप्टर की अस्थिरता और दोलन के कारण पायलट को यह निर्णय लेना पड़ा कि क्षतिग्रस्त उपकरण को हवा में ही छोड़ दिया जाए ताकि हेलीकॉप्टर की स्थिरता को बहाल किया जा सके और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। यह एक अत्यंत कठिन और जोखिम भरा निर्णय था, लेकिन पायलट ने इसे सफलतापूर्वक अंजाम दिया। शुक्र है, कोई हताहत या संपत्ति का नुकसान नहीं हुआ। यह एक बड़ी राहत की बात थी, क्योंकि इस तरह की स्थिति में हमेशा यह खतरा होता है कि किसी को चोट लग सकती है या संपत्ति का नुकसान हो सकता है। पायलट और चालक दल ने अत्यंत कुशलता और धैर्य के साथ इस स्थिति का सामना किया और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की। यह एक बड़ी उपलब्धि थी जो पायलट और चालक दल के कौशल और अनुभव को दर्शाती है। MI-17 सुरक्षित रूप से उतरा, लेकिन Kestrel इतना भाग्यशाली नहीं था, उसे और नुकसान हुआ। क्षतिग्रस्त उपकरण को हवा में छोड़ने के कारण उसे और नुकसान हुआ, लेकिन यह एक आवश्यक निर्णय था ताकि हेलीकॉप्टर की स्थिरता को बहाल किया जा सके और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। यह एक कठिन निर्णय था, लेकिन पायलट ने इसे सफलतापूर्वक अंजाम दिया और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की। यह घटना पहाड़ी क्षेत्रों में उड़ान की चुनौतियों और त्वरित निर्णय लेने के अहम महत्व को रेखांकित करती है। पहाड़ी क्षेत्रों में उड़ान भरना हमेशा एक चुनौतीपूर्ण कार्य होता है, जिसमें पायलट को हर समय सतर्क रहना पड़ता है और किसी भी आपात स्थिति के लिए तैयार रहना पड़ता है। इस घटना ने यह दिखाया कि पायलट और चालक दल ने अत्यंत कुशलता और धैर्य के साथ इस स्थिति का सामना किया और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की। यह एक बड़ी उपलब्धि थी जो पायलट और चालक दल के कौशल और अनुभव को दर्शाती है। इस नाटकीय घटना की जांच के लिए एक आधिकारिक जांच चल रही है। इस जांच का उद्देश्य यह पता लगाना है कि इस घटना के पीछे क्या कारण थे और भविष्य में इस तरह की घटनाओं को कैसे रोका जा सकता है। जांच टीम हेलीकॉप्टर और क्षतिग्रस्त उपकरण की जांच कर रही है और पायलट और चालक दल से पूछताछ कर रही है। इस जांच के परिणाम स्वरूप भविष्य में इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। इस विकसित हो रही कहानी के अपडेट्स के लिए बने रहें। हम आपको इस घटना के बारे में सभी नवीनतम जानकारी प्रदान करेंगे और आपको बताएंगे कि इस जांच का क्या परिणाम निकलता है। इस घटना ने यह दिखाया कि पायलट और चालक दल ने अत्यंत कुशलता और धैर्य के साथ इस स्थिति का सामना किया और सभी की सुरक्षा सुनिश्चित की।
यह एक बड़ी उपलब्धि थी जो पायलट और चालक दल के कौशल और अनुभव को दर्शाती है। हम आपको इस घटना के बारे में सभी नवीनतम जानकारी प्रदान करेंगे और आपको बताएंगे कि इस जांच का क्या परिणाम निकलता है।